हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. बात करेंगे दोस्तों एडेड जूनियर हाई स्कूल की संशोधित परिणाम की। बहुत ही जल्द इसका रिवाइज रिजल्ट आने जा रहा है। इसी के साथ साथ दोस्तों PET 2022 की परीक्षा अब 15 और 16 अक्टूबर को होगी। तैयारियां अब बिल्कुल तेज हो गई हैं, अब एग्ज़ाम आगे बढ़ने के चांसेस नहीं हैं। तो अब आप ये मानकर चलें कि 15 और 16 अक्टूबर को ही आपकी परीक्षा होने जा रही है। डिटेल में बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो में, लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक ज़रूरी सूचना।
बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो में हम लोग PET 2022 की इस बेस्ट बुक के बारे में जो चक्षु प्रकाशन की तरफ से आती है। पूरी दोस्तों संपूर्ण गाइड बुक आ गई है पेट के लिए और यूपी ट्रिपल एस सी के लेटेस्ट पैटर्न के आधार पर पूरा सिलेबस इस बुक से आप पढ़ सकते हैं। सारी चीज़ें इसमें डिटेल में दी गई हैं। तो दोस्तों संपूर्ण गाइड बुक तो चक्षु प्रकाशन की आ ही गई है पेट के लिए, साथ ही साथ इनका प्रैक्टिस सेट भी आ गया है जिससे आप अपनी परीक्षा में बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। यदि आपको ये किताबें खरीदनी है ऑनलाइन तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। साथ ही साथ ये बुक्स ऑफलाइन मार्केट में भी इजीली अवेलेबल हो जाते हैं।
तो दोस्तों यूपी ट्रिपल एस सी पेट की नई परीक्षा तिथि का ऐलान हो चुका है। पहले ये एग्ज़ाम 18 सितंबर को होना था, लेकिन अब ये एग्ज़ाम 15 और 16 अक्टूबर को होगा। सैंतीस लाख से अधिक अभ्यर्थियों ने आवेदन कर दिया था पेट के लिए, जिसकी वजह से परीक्षा को आगे बढ़ाना पड़ा और दो दिनों में परीक्षा कराए जाने का फैसला लिया गया। कोई भी छात्र जो हाई स्कूल की परीक्षा पास है और उसकी आयु 18 से लेकर 40 साल के बीच में है, वो PET 2022 के लिए एलिजिबल हैं। PET 2022 की परीक्षा बिल्कुल कंपलसरी हो गई है यदि आप यूपी ट्रिपल एस सी की किसी भी भर्ती में आवेदन करना चाहते हैं। आने वाले समय में लेखपाल, वीडियो, जूनियर असिस्टेंट, लोअर समेत बहुत सारे पदों पर भर्तियां देखने को मिलेंगी और इन भर्तियों में वही एलिजिबल होगा जो PET 2022 की परीक्षा दिया होगा। तो आप लोग अपनी परीक्षा की तैयारी शुरू कर दीजिए और अच्छे तरीके से पढ़ाई करिए ताकि आप पेट में अच्छा स्कोर कर सकें। और आज की सबसे बड़ी अपडेट है जूनियर हाई स्कूल शिक्षक भर्ती का संशोधित परिणाम इसी सप्ताह जारी होने जा रहा है। तो काफ़ी समय से इसका रिजल्ट डिले हो रहा था। पहले जुलाई बताया गया था कि जुलाई लास्ट तक रिजल्ट आ जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। फिर अगस्त का फर्स्ट वीक, फिर अगस्त का सेकेंड वीक, अब फाइनली अपडेट निकल कर आ गई है कि बहुत ही जल्द एडेड जूनियर का रिजल्ट आने जा रहा है और इस बार उम्मीदें भी हैं कि रिजल्ट आ जाएगा। चूँकि 17 अगस्त को हाई कोर्ट में सुनवाई होनी है और इससे पहले ही परिणाम जारी करने का फैसला पीएनपी ले सकता है। पीएनपी को सिर्फ शासन की अनुमति का इंतज़ार है, रिवाइज रिजल्ट बन गया है। तो ये एक बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। 1590 सहायक अध्यापक और 304 पदों पर प्रधानाध्यापक की भर्ती आई थी। 28 अक्टूबर 2021 को परीक्षा कराई गई थी। 15 नवंबर को इसका रिजल्ट जारी हुआ, लेकिन रिजल्ट से बहुत सारे छात्र असंतुष्ट थे। बहुत सारे छात्रों के नंबर को कम कर दिया गया था, कुछ छात्रों का नंबर काफ़ी ज़्यादा भी था।
तो अभ्यर्थी इसको लेकर लगातार प्रत्यावेदन देते रहे, पीएनपी में गुहार लगाते रहे, लेकिन जब कहीं सुनवाई नहीं हुई तो अभ्यर्थी कोर्ट चले गए। फिर बाद में कोर्ट से आदेश आया, रिजल्ट की जांच हुई तो पता चला कि अभ्यर्थियों के जो आरोप हैं वो बिल्कुल सही हैं। उसके बाद रिवाइज रिजल्ट जारी करने का फैसला लिया गया। पीएनपी ने ये दावा किया है कि उन्होंने रिवाइज रिजल्ट बना लिया है, बस शासन से अनुमति मिलने की देर है और रिजल्ट जारी हो जाएगा। तो उम्मीद है कि इस बार रिजल्ट आ जाएगा 15 अगस्त के आसपास। एक और खुशखबरी आपको देखने को मिल सकती है Aided Junior Revised Result को लेकर। बाकी जैसे ही रिजल्ट आता है, आगे कोई अपडेट जानकारी मिलती है, आपको सूचना दिया जाएगा। और रिजल्ट के आगे का प्रक्रिया क्या होगा, कैसे कैसे काउंसलिंग वगैरह होगी, सारी जानकारी आपको इस चैनल के माध्यम से दी जाएगी। तो आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.